नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अनिरुद्ध और इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करने वाला हूं Scorpene Class Submarines के बारे में। तो I am sure आपने Scorpene Class Submarines के बारे में पहले भी सुना होगा। अब अच्छी बात क्या हुई है कि रिसेंटली एमडीएल यानी कि Mazagon Dock Limited ने हाल ही में तीसरी इंडिया के द्वारा बनाई गई Scorpene Class Submarine को indian navy को सौंप दिया है और आने वाले एक या दो हफ्ते के अंदर अंदर indian navy इस सबमरीन को कमीशन भी कर लेगी। तो सबसे पहले तो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि what exactly are the Scorpene Class Submarines, यानी कि इनके कुछ बेसिक फीचर्स क्या होते हैं। उसके बाद एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है प्रोजेक्ट 75। I am sure आपने इसका भी नाम सुना होगा, तो उसकी डिटेल्स भी आपके साथ डिस्कस करूंगा और कुछ ऐसी ऐसी बातें बताऊंगा जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होंगी, तो मेरे साथ ध्यान से जुड़े रहना। ऑल्सो हम अंत में बात करेंगे कि ये वाली सबमरीन्स भारत को ऐसा क्या एडवांटेज प्रोवाइड कर रही हैं जो कि अभी तक भारत के पास नहीं था। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। कोई भी आपको डाउट है या क्वेरी है तो मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। Study iq app को यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो इसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं from the Google Play Store. और ऐप पे आपकी यूपीएससी परीक्षा को आसान करने के लिए हमने लॉन्च किया है एक कोर्स जिसका नाम है पास्ट Prelims डिस्कशन कोर्स। इस कोर्स में हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है और यदि आप तैयारी कर रहे हैं, खास करके यदि आपका ये पहला अटेम्प्ट है 2021 में, तो इस कोर्स को डेफिनेटली परचेस करें। You simply have to download the StudyIQ app और आसानी से आप कोर्स को परचेस कर सकते हैं। ई एम आई ऑप्शंस भी आपको प्रोवाइड करवाई गई हैं, राइट। सो देखिए, शुरू करने से पहले कुछ बेसिक्स मैं क्लियर करना चाहता हूं क्योंकि इस पर्टिकुलर टॉपिक के अराउंड काफ़ी कंफ्यूजन है। देखिए, सबसे पहले तो स्कॉर्पियन टाइप सबमरीन्स क्या होती हैं। Scorpene type submarines basically conventional submarines होती हैं। जब मैं कह रहा हूं कन्वेंशनल सबमरीन्स तो कन्वेंशनल सबमरीन का मतलब होता है कि या तो ये डीजल के ऊपर काम करती हैं या फिर ये बिजली के ऊपर काम करती हैं। डीजल स्लैश इलेक्ट्रिक सबमरीन्स को कन्वेंशनल सबमरीन्स कहा जाता है, ठीक है। जो इसके विपरीत जो मॉडर्न सबमरीन्स होती हैं वो होती हैं न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स, जो कि काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड होती हैं। ये जो कन्वेंशनल सबमरीन्स हैं, असल में इसको बनाने वाली कंपनी जब ये दुनिया में पहली बार बनाई गई थी तो इसको बनाने वाली कंपनी थी नेवल ग्रुप। ये एक फ्रांस की बहुत ही बड़ी कॉन्ग्लोमरेट कंपनी है नेवल ग्रुप, जो कि Scorpene Class Submarines को एक्सपोर्ट मार्केट के लिए बनाती है, ठीक है। आज की डेट में अगर हम बात करें, दुनिया भर में लगभग 14 Scorpene Class Submarines हैं, जो कि दो चिली के पास हैं जो साउथ अमेरिकन कंट्री हैं, दो मलेशिया के पास है, उसके बाद 6 इंडिया के पास हैं और 4 जो हैं ब्राज़ीलियन Navy के पास हैं। तो कुल मिला के दुनिया भर में आज की डेट में चौदह, चौदह Scorpene Class Submarines हैं जो फंक्शन कर रही हैं। और इसके जो बेसिक डिज़ाइंस हैं वो असल में नेवल ग्रुप जो कि फ्रांस बेस्ड कंपनी है उसके द्वारा ही दिए गए हैं।
अब देखिए, ये वाला जो कन्वेंशनल सबमरीन्स का प्रोग्राम है, इंडिया में इसको लेकर कुल मिला के तीन प्रोग्राम्स चल रहे हैं। वो तीनों प्रोग्राम्स क्या हैं वो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा, लेकिन ये जानकारी बेसिकली कुछ ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स के थ्रू मिली हुई है कि indian navy ने दो जो है प्रोग्राम्स को ऑलरेडी ऑनगोइंग प्रोसेस में डाला हुआ है और तीसरे वाला भी हमारा ऑन द वे है। अगर हम इन तीन प्रोग्राम्स को तोड़ दें तो सबसे पहला जो प्रोग्राम आता है इसका नाम है फेज़ वन और इस प्रोग्राम का एग्जैक्ट नाम है प्रोजेक्ट 75। ये वाला जो प्रोजेक्ट 75 है बहुत ही पॉपुलरली I am sure आपने सुना भी होगा। तो प्रोजेक्ट 75 में कुल मिला के जो इंडिया का टारगेट है वो ये है कि हम सिक्स सबमरीन्स को बनाने वाले हैं ऑफ द Scorpene क्लास, और ये सारी की सारी भारत के ही अंदर बनाई जाएंगी। भारत में जो Mazagon Dock Limited है जो कि एक पीएसयू कंपनी है, इसमें बनाई जाएंगी जो कि मुंबई में स्थित है। इतनी बात क्लियर है। इसमें से जो छः सबमरीन्स हैं इसमें से दो ऑलरेडी indian navy कमीशन कर चुकी है, जिसमें पहली वाली का नाम है कलवारी और दूसरी वाली का नाम है खंदेरी। कलवारी को हमने कमीशन किया था दिसंबर 2017 में, खंदेरी को हमने कमीशन किया था सितंबर 2019 में। जो बची हुई सबमरीन्स हैं वो धीरे धीरे कमीशन हो रही हैं और अब जिसके बारे में हम वीडियो बना रहे हैं वो असल में है submarine number three, that is INS Karanj, जिसको कि आने वाले एक या दो हफ्ते में कमीशन कर लिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर मैंने आपसे कहा था कि कुल मिला के छः सबमरीन्स हैं, तो ये छः के छः सबमरीन्स का जो नाम है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। पहली सबमरीन है कलवारी, दूसरी सबमरीन है खंदेरी, तीसरी है करांज, फिर वेला है, फिर वगीर है और फाइनली वागशीर है। मैंने आपको जस्ट कुछ जनरल नॉलेज के लिए कलवारी और वगीर के मतलब बताए हुए हैं। कलवारी का मतलब है टाइगर शार्क, वगीर का मतलब है सैंडफिश। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि बाकियों का क्या मतलब है, क्या वजह है कि इनको ये वाले नाम दिए गए हैं। ठीक है, तो ये बैलेंस सबमरीन्स जो हैं ये बेसिकली माना जा रहा है कि प्रोजेक्ट 75 को कंप्लीट कर दिया जाएगा इन जून 2022, यानी कि आने वाले एक डेढ़ साल के अंदर अंदर जो बची हुई सबमरीन्स हैं वो भारत को सौंप दी जाएंगी और धीरे धीरे जो indian navy है वो उसको कमीशन भी कर लेगी अपनी रिक्वायरमेंट्स के अनुसार। तो ये है प्रोजेक्ट 75। अब जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट है उसको भी फेज़ वन ही कहा जाता है, लेकिन उस प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट 75 आई, ठीक है, कैपिटल आई के नाम से जो अगला प्रोजेक्ट है वो चल रहा है। इसमें भी भारत असल में छः सबमरीन्स ही हैं जिसको कि इंडक्ट करने वाला है धीरे धीरे, और इसके लिए ऑलरेडी जो एक हमारा एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी का अग्रीमेंट होता है, जो हमारा एक्नॉलेजमेंट होता है, उसको साइन कर दिया गया था 27 फरवरी 2019 को। देखिए, जैसे ही किसी भी प्रोजेक्ट के लिए ए ओ एन साइन होता है, ए ओ एन का मतलब होता है कि जी हाँ, हम ये मानते हैं कि आज हमें इसकी आवश्यकता है। जैसे ही ए ओ एन साइन हो जाता है उसके बाद चीज़ें बहुत ही तेज़ी से स्टार्ट होनी शुरू हो जाती हैं। तो इनकी जो इंडक्शन है ये शुरू करी जाएगी बिटवीन 2027 से लेके 2032 तक, यानी कि आने वाले 5-6 साल के बाद इनकी इंडक्शन को शुरू कर दिया जाएगा और 2032 तक इनकी इंडक्शन जो है वो चलती रहेगी। ये है फेज़ वन ही, लेकिन प्रोजेक्ट 75 आई। तो ध्यान से समझिएगा, ये पहले वाला प्रोजेक्ट है, ये दूसरे वाला प्रोजेक्ट है, और तीसरा प्रोजेक्ट जिसके बारे में अभी तक ज़्यादा इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं करी गई है उसको कहा जा रहा है फेज़ टू। इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है ये भी अभी तक पब्लिक नहीं हुआ है, लेकिन इतनी चीज़ गारंटीड है कि इसमें भारत कुल मिला के बारह सबमरीन्स बनाएगा और ये सारी की सारी जो पहले छः बनाई गई थी और दूसरी वाली जो छः हैं और ये वाली जो बारह हैं, ये सारी की सारी कन्वेंशनल यानी कि डीजल इलेक्ट्रिक बेस्ड सबमरीन्स होने वाली हैं। ठीक है, now coming to the latest development, तो लेटेस्ट डेवलपमेंट बेसिकली ये हुई है कि जो थर्ड Scorpene Class Submarine है वो अब बेसिकली indian navy को डिलीवर कर दी गई है और इसका नाम है INS Karanj, राइट। आप यहाँ पे देख सकते हैं INS Karanj was launched by the MDL on thirty first January of two thousand eighteen. देखिए लॉन्चिंग डेट अलग होती है, कमीशनिंग डेट अलग होती है। एमडीएल ने दो साल पहले ही, लगभग तीन साल पहले ही बोल दिया था कि देखिए हमारी तरफ से ये गुड टू गो है, लेकिन उसके बाद indian navy उसकी ट्रायल्स करती है, सी में जाके उसकी ट्रायल रन्स करी जाती हैं, वो ट्रायल रन्स अब ख़त्म हो चुकी हैं। तो तीन साल के बाद अब the submarine is expected to be commissioned with the Indian Navy in the coming weeks. तो I hope आपको यहाँ पे लॉन्चिंग और कमीशनिंग का डिफरेंस भी समझ आ गया होगा, जो कि अब फाइनली INS Karanj के साथ होने वाला है। देखिए ये तो बात रही Scorpene Class Submarines की और इंडिया के द्वारा चलाए जाने वाले प्रोजेक्ट्स की। एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़ है जो कि हम अपनी Scorpene Class Submarines में धीरे-धीरे इंडक्ट करने वाले हैं, इसको कहा जाता है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन। देखिए इस फिगर को ध्यान से देखिए जो मैं आपके सामने सबमरीन दिखा रहा हूँ। आपको एक चीज़ मालूम होगी कि सबमरीन जो है इसको पनडुब्बी कहा जाता है, राइट। तो ये बेसिकली पानी के नीचे रहती है, अंडर वाटर रहती है। अब होता क्या है कि डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स जो होती हैं, यानी कि जो डीजल के ऊपर, ईंधन के ऊपर या फिर जो बिजली के ऊपर काम करती हैं, उनको कुछ टाइम के बाद बाहर आना पड़ता है। ये वाला जो पार्ट है इसको बाहर आना पड़ता है सो that ये ऑक्सीजन ले सकें, जिसकी वजह से फ्यूल को आग लगाई जाती है। नाउ ये कन्वेंशनल सबमरीन्स थी जिनको कि कुछ समय के बाद बाहर आना पड़ता है। आगे जाके प्लानिंग ये की जा रही है कि हम जो हमारी Scorpene Class Submarines हैं, स्पेशली कलवारी हुई, खंदेरी हुई, करांज हुई, इनमें हम आगे जाके एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम्स को इंक्लूड करने वाले हैं। जैसे ही हमने एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम्स को इनमें इंक्लूड किया, उसके माध्यम से फ़ायदा क्या होगा कि हमारा जो डीजल जनरेटर है वो सरफेस एयर के ऊपर उसका निर्भरता कम हो जाएगी, यानी कि बार-बार आपकी पनडुब्बी को बाहर नहीं आना पड़ेगा, वो नीचे पानी के अंदर रहकर भी अपना काम कर सकती है, उसकी मूवमेंट जो है वो रुकेगी नहीं। This is the most important thing. ये हालांकि एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन आज तक अभी हमने किसी भी Scorpene Class Submarine में इंक्लूड नहीं किया है। सबसे पहले हम इसको कलवारी वाली सबमरीन में इंक्लूड करेंगे, जिसके बाद हम इसको बाकी के सबमरीन में भी इंक्लूड करना शुरू कर देंगे। So this is the very very important technology जो कि भारत के पास अगर एक बार आ जाती है तो हमारी, आप ऐसा मान लीजिए, फायर फाइटिंग की कैपेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है।
अगर बात करें स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों हम इतनी सबमरीन्स इकट्ठा करने में लगे हुए हैं, देखिए किसी भी करियर बैटल ग्रुप में क्या होता है, हर एक चीज़ का एक प्रॉपर रोल होता है। किसी भी करियर बैटल ग्रुप में सबसे बड़ा लीडर होता है एयरक्राफ्ट कैरियर, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये एक सिंपल सा एयरक्राफ्ट कैरियर है, राइट, जिसके ऊपर आपको मालूम है कि इसके ऊपर कई सारे जहाज़ होते हैं जो कि टेक ऑफ करते हैं। बेसिकली किसी भी Navy को, किसी भी आर्मी को आप ऐसा मान लीजिए एक स्ट्रैटेजिक एडवांटेज देने के लिए एयरक्राफ्ट कैरियर इंपॉर्टेंट होता है। तो ये सबसे ऊपर हेड होता है, ठीक है। उसके बाद इसको सपोर्ट करने के लिए होती हैं कई सारी शिप्स, कई सारी सबमरीन्स। नाउ इंडिया के पास एयरक्राफ्ट कैरियर्स की भी कमी है, आपको मालूम होगा। शिप्स हमारी काफ़ी अच्छे से बन चुकी हैं, लेकिन हमारे पास सबमरीन्स की भी कमी है। तो इसी कमी को पूरा करने के लिए असल में भारत इन सबमरीन्स को तेज़ी से बनवा रहा है। अगर आप देखें आज की डेट में एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ सबमरीन्स है जो कि भारत की रिक्वायरमेंट है, जो कि फिलहाल भारत के पास अवेलेबल नहीं है। और सबमरीन्स दोनों टाइप की, फिर भले वो डीजल इलेक्ट्रिक टाइप की हो या फिर भले वो न्यूक्लियर टाइप की हो, वो इंडिया के पास अभी भी अवेलेबल नहीं है। So currently India has less number of submarines than what is required, with some more of these from both types being at various stages of construction. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इनकी स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है जो कि ये वाली सबमरीन्स भारत को प्रोवाइड कर रही हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर आप देखें, क्योंकि सारी की सारी सबमरीन्स भारत के अंदर ही बन रही हैं, तो दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें, पहली बात तो मेक इन इंडिया की, और दूसरी बात आत्मनिर्भर भारत का जो हमारा सपना है वो भी तेज़ी से पूरा हो रहा है, बिकॉज हम इन चीज़ों को अपने ही घर पर बना रहे हैं, राइट। सो मैं समझता हूँ काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट है और अच्छी स्पीड पे डिलीवरी हो रही है। हम यही उम्मीद करेंगे कि इसके जो टारगेट्स हैं वो सही से मीट होते रहें और 2022 तक जो हमारे टारगेट्स हैं कि 6 की 6 Scorpene Class Submarines को indian navy कमीशन कर ले, वो भी कंप्लीट हो जाए। इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.